Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, अभी ना बहुत ज़्यादा जो ठंड है ना, बहुत तेज़ वाली ठंड पड़ने लगी और धूप तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ऐसा लगता है कि कब सुबह से धूप निकल जाए और बस धूप में जाके बैठे। तो ना छत पे धूप आ जाती है, लेकिन यहाँ पर है ना मेरे कमरे, यहाँ पर रूम में, हॉल में, तो यहाँ पर भी है ना एक से डेढ़ घंटा धूप रहती है सुबह वही साढ़े आठ के बाद। तो अच्छा लगता है यहाँ पर सामने ना बैठ जाओ तो थोड़ी बहुत यहीं पर बैठकर मैं अपनी सुबह की चाय पी लेती हूँ और कुछ सब्ज़ी वगैरह जो भी काटना होता है या कुछ काम करना होता है ना, तो यहीं पर बैठ के मैं कर लेती हूँ। तो ये जो टाइम है ना, ये साढ़े आठ है, नहीं सॉरी नौ नौ साढ़े नौ बजे का टाइम है, क्योंकि कार्तिक स्कूल चला गया था। और अभी ना स्कूल का जो टाइमिंग है ना वो बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। नौ बजे से स्कूल लग रही है, तो कार्तिक घर से पौने नौ बजे जो है ना वो निकल जाता है। बहुत लेट स्कूल भी कर दी और जो छूटने का टाइम है ना वो भी बहुत कम कर दिए हैं, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है, सच में बहुत तेज़ वाली ठंड। तो जैसे शाम के चार बजते हैं ना, शाम के चार बजे से तब से ना जैसे ही धूप जाती है और एकदम से ठंड ना बहुत तेज़ सी स्टार्ट हो जाती है। तो अभी है ना ये मेरी दूसरी चाय मैं पी रही थी, हाँ, चाय मैंने पी ली थी सुबह की। तो अभी कार्तिक गया, फिर मैं थोड़ा सा यहाँ पर बैठ गई हूँ, उसका मैंने टिफ़िन विफिन बनाया। और इतनी लेट स्कूल जाने के बाद भी ना किचन में ना बिल्कुल इच्छा नहीं होती, इतना ठंडा ठंडा लगता है ना सच में कि सुबह से एक तो टिफ़िन बनाओ आठ बजे से, अब पहले तो और सुबह से बनाते रहे तो आ, उतने मतलब इस ठंड के टाइम में ना सच में किसी की इच्छा नहीं होती, बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है और पाँव में तो और भी ज़्यादा। और हमें आ, मुझे ना बाहर बार बार जाना पड़ता है ना कहीं पानी के लिए, इस चीज़ के लिए, तो मैं ना अपने शौक से पहन ही नहीं पाती हूँ क्योंकि वो गीले ही हो जाते हैं, इस वजह से ना मैं पहनती ही नहीं हूँ, तो और ज़्यादा ठंड रहती है। और स्लीपर मैं पहनती नहीं हूँ, फिर आप लोग बोलोगे कि आ, आप स्लीपर नहीं पहनते हो, तो मैं किचन में कभी नहीं पहनती, मुझे अच्छा नहीं लगता है। शुरू से आदत होती है ना तो वो बात अलग होती है, लेकिन जब शुरू से ही ना पहनी हो किचन में और कमरे में ना तो उतना अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पर देखिए चाय वाय पीने के बाद अब देखिए धूप चले गई ना, यहाँ पर पूरी धूप चले गई है। कम से कम मैं एक एक डेढ़ घंटा मैंने आराम से यहाँ पर बैठ लिया, अपना काम भी कर लिया था, एडिटिंग वगैरह जो भी मुझे करना रहता है यहीं बैठ के मैं कर लेती हूँ। और इसके बाद अब मैं जल्दी से झाड़ू वाड़ू लगा दे रही हूँ। खाना थोड़ी बहुत तो सुबह के टाइम में हो ही जाता है, बस जो गर्म कुछ भी जो जल्दी से मतलब बन जाए वो मैं बाद में बनाती हूँ जब कार्तिक के आने का टाइम होता है।
हाँ तो ना और यहाँ पर बर्तन वगैरह जो है वो धुले रखे थे सुबह तो मैंने सोचा चलो इनको जमा देती हूँ। और हस्बैंड भी आ गए थे अपनी जॉब से, बारह बज गए थे और इन लोगों का टाइम तो हो ही गया था, ये भी आ गए थे और कार्तिक का भी होने वाला है टाइम। अब मैं जल्दी से खाना बनाऊंगी। तो रोटी पराठा तो सुबह बन जाता है, बस मुझे जल्दी से सब्ज़ी और चावल बनाना है। आज बहुत ही सिंपल सी मैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाऊंगी, अच्छी तरी वाली, मसाले वाली थोड़ी सी वैसे करके मैं बनाऊंगी और चावल बनाऊंगी। और यहाँ पर बस मैं सबसे पहले बर्तनों को जमा दे रही हूँ उनकी जगहों पर। ये काम भी रोज़ के काम होते हैं, इन कामों को करना भी बड़ा ज़रूरी होता है। बर्तनों को धो और उनको जमाओ दोबारा से। और देखिए साथ के साथ ना जो डब्बे खाली होते जाते हैं मेरे किचन के, शक्कर के या आ, कुछ भी जैसे दाल दाल वाल के जो भी डब्बा अगर खाली होता है तो मैं ना बर्तन के साथ ही उसको धुल लेती हूँ तो साफ़ हो जाता है अच्छे से। और फिर दोबारा से हम जब सामान लाएंगे तो हमें साफ़ नहीं करना पड़ेगा, धोना नहीं पड़ेगा। इस तरीके से ना मेरे बीच बीच में बहुत सारे किचन के डब्बे ना धुलते जाते हैं, लेकिन धुलने के बाद भी ना बहुत ज़्यादा उनमें जो है ना जैसे कि ये धूल डस्ट ये जम ही जाती है, पता नहीं कैसे आ जाती है। तो इसलिए है ना जैसे ही खाली होता है चीज़ें तो मैं ये नहीं कि पूरा सामान ख़त्म होने का इंतज़ार करूँ कि जब सारा सामान डब्बे का, सारे डब्बों का ख़त्म होगा तभी मैं इनको धोऊंगी। तो ऐसा मैं नहीं करती हूँ, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि अगर एक डिब्बा खाली हो गया तो चलो सोचती हूँ इसको धो ही लेते हैं। तो ये दो डब्बे खाली हो गए थे शक्कर के और एक बड़ा वाला शक्कर का जो हम डेली यूज़ करते हैं, एक वो छोटा वाला, दोनों को मैंने धो लिया है। और एक डब्बा मैंने चेंज किया है, मैं आप लोगों को बता नहीं पाई। शक्कर का एक से हो गए बिल्कुल सेम जैसे मेरा चाय पत्ती का डिब्बा है, अगर आप लोगों ने देखा है तो, क्योंकि वो चाय पत्ती आती है ना उसमें तो डब्बा भी साथ में मिलता है, तो मैंने ना उसी में एक्सचेंज कर लिया है और अब एक से हो गए वो दोनों। तो यहाँ देखिए मैंने आलू और मटर जो है वो निकाल के रखी है और देखिए थोड़ी सी मटर यहाँ पर रखी थी तो वो है ना अंकुरित हो गई है, मैंने अंकुरित की है उसका कुछ बनाने के लिए। और यहाँ पर देखिए खाना बन गया था, ये खाना बनने के बाद का टाइम है, हमारा कार्तिक स्कूल से भी आ गया है।
स्कूल से आने के बाद फिर बस अब हम, मैं खाना जो है ना ऊपर ले जाने की जो तैयारी है ना वो कर रही थी। तो मैंने इससे बोला जल्दी जल्दी से ड्रेस व्रेस अपनी चेंज कर लो और मुँह हाथ धो लो अच्छे से और फिर उसके बाद खाना खा लेना। तो वो यहाँ देखिए किचन में आ गया है और किचन में आने के मैंने सोचा थोड़े से चिप्स जो है वो तल ले रही हूँ और चिप्स तलने का मौका ही नहीं मिल पाता है, मैं भूल जाती हूँ। शाम जब याद आती है ना तो निकाल लेती हूँ, नज़र नहीं आता तो ना तल ही नहीं पाती हूँ। और मेरे बहुत सारे चिप्स जो है ना वो रखे हैं तो इस साल ना आराम से चल जाएँगे। और देखिए कार्तिक को मैं दूर कर रही थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पता नहीं क्यों उस तरीके से चिटकते टाइप में है ना चिप्स, तो मैं उसको दूर कर रही थी। वो हाथ एक तो खुले थे उसके, तो कहीं तेल वेल ना वो हो ना जाए। तो वो इन कामों को करने के लिए ना बहुत ज़्यादा आगे आगे होता है, बहुत ही ज़्यादा। जैसे पापड़ तलो, चिप्स तलो, तो वो इन कामों के लिए बहुत आगे आगे होता है। कहता है मैं डालूँगा मैं डालूँगा, पता नहीं उसको कितना अच्छा लगता है ये काम करने में। तो देखिए वो बिल्कुल पूरे चिप्स है ना वो अपने हाथ में रख लिया है और वो डाले जा रहा है और बस उसने पूरे जो है ना कर दिए और चला गया। तो वो अब ड्रेस व्रेस चेंज करेगा जब तक मैं मैं और मेरे हस्बैंड <laughs> सारा खाना ना ऊपर ले जाएंगे, तो अच्छा लगता है वहीं पर रख लेते हैं। और ये जो टाइम है खाना खाने के बाद का टाइम है, दोपहर के एक घंटा बाद। और यहाँ पर हमारा कार्तिक जो है वो खेल रहा है, पता नहीं उसका ये अभी चल रहा है ना पतंग वतंग उड़ाना, उसका दोस्त आ जाता है तो बस पतंग उड़ाते रहते हैं एक आध घंटा और कुछ कुछ और गेम जो है ना वो खेलते रहते हैं। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड जो है वो सो रहे हैं, थोड़ा सा लेटे हैं, मतलब अच्छा लगता है धूप में। मैं भी यहाँ पर है ना बैठी हूँ, अपना काम कर रही थी और अभी तैयार वैयार होके मैं नहा धोकर बैठी थी। और अभी कार्तिक जो है ना बस खेल रहा है और कह रहा था कि उसकी स्कूल वो ट्यूशन का टाइम भी हो रहा था, तो कह रहा था मम्मी खेलने का टाइम हो ही नहीं पाता, मिल नहीं पाता है। तो फिर उसके बाद ना टाइम उसका बहुत ही कम बचता है। स्कूल से आता है एक आध घंटा खेलता है, फिर उसके बाद स्कूल ट्यूशन का टाइम हो जाता है। और मैंने चाय भी बना ली थी, एक डेढ़ घंटा तो हो ही गया था, तो मैंने चाय बना ली थी। और पेड़ पौधों को आज मैंने थोड़ा बहुत साफ़ किया है तो अच्छे दिख रहे हैं, मतलब जो घास वास जो भी लगी थी वो मैंने हटाई है, इसलिए वो साफ़ सुथरे दिख रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope कि आप सभी को अच्छी लगी होगी। मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.